TDS classes में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग क्रिया के बारे में पूरे डिटेल से पढ़ेंगे कि क्रिया क्या होता है, क्रिया के कितने प्रकार होते हैं या क्रिया किसे कहते हैं। इस वीडियो में हम लोग अच्छी तरह से जानेंगे, है ना। क्रिया किसे कहते हैं? तो किसी भी काम को, वैसा शब्द जो काम को बताएं उसको क्रिया कहते हैं। किसी भी काम को करने या होने का बोध होता है उसको क्रिया कहते हैं। जिस शब्द से या शब्द के समूह से, है ना, किसी कार्य के होने या करने का बोध होता है उसको क्रिया कहते हैं। ठीक है, क्रिया को करने वाला, जो क्रिया काम जो करता है उसको कर्ता बोला जाता है। क्या बोला जाता है? कर्ता। जैसे रामा खाना खा रहा है तो यहाँ पे खाना खाने का काम कौन कर रहा है? रामा कर रहा है, इसलिए रामा क्या कहलाएगा? कर्ता कहलाएगा। ठीक है, तो यहाँ खाना, पढ़ना, पीना, जाना, आना, खाना, हंसना, रोना, पीटना, दौड़ना, भागना, चिल्लाना, हंसना, है ना, मरना, ये सब क्या कहलाता है? क्रिया कहलाता है। ठीक है, क्रिया कहलाता है। क्रिया किसे कहते हैं? जिससे काम को करने या होने का बोध होता है। होने का मतलब कि हम लोग जिसको करते नहीं है लेकिन फिर खुद ब खुद होता है उसको होना कहते हैं। जैसे कि हम लोग अभी पढ़ रहे हैं, ये तो काम हो रहा है ना, लेकिन सुनने का काम खुद ब खुद हो रहा है। हम ना चाहेंगे, ना चाहते हुए भी हम लोग को सुनाई देगा, देगा कि नहीं देगा? ये खुद ब खुद हो रहा है कि नहीं हो रहा है? तो हम कर रहे हैं वो भी क्रिया है। हमको कुछ, हम कुछ भी काम कर रहे हैं वो भी क्या कहलाएगा? क्रिया कहलाएगा। और हमारे शरीर में कुछ काम खुद ब खुद हो रहा है वो भी क्या कहलाएगा? क्रिया कहलाएगा। तो काम को करना या होना का बोध होता है उसको क्रिया कहते हैं। खुद ब खुद काम हो या उसको काम को करे, सारा क्या कहलाएगा? क्रिया कहलाएगा। कोई भी काम हो, कोई भी एक्शन हो, उसको क्या कहेंगे हम लोग? क्रिया कहेंगे। ठीक है, क्रिया का है ना मूल रूप क्या होता है? धातु होता है। धातु में ही हम लोग कुछ जोड़ते हैं। धातु में क्या करते हैं? कुछ जोड़ते हैं, उसके बाद क्रिया बनता है। क्या बनता है उसके बाद? क्रिया बनता है। मतलब एक शब्द होता है, उस शब्द में कुछ जोड़ने के बाद ही क्रिया बनता है। ठीक है, तो वही लिखा गया है कि क्रिया का मूल धातु है, मतलब धातु में ही कुछ जोड़ के क्या बनता है? क्रिया बन। जैसे चल, क्या है ये? चल। तो चल क्या कहलाएगा? धातु कहलाएगा। ये जो चल है ये क्या कहलाएगा? धातु कहलाएगा। ये क्या है? चल, तो क्या कहलाएगा? धातु कहलाएगा। इसी चल में क्या जुड़ा? आ जुड़ा था, क्या बना? चला। चल में ई जुड़ा था, क्या जुड़ा? बना चली। इसमें चल में ऊ जुड़ा तो चलू, है ना। उसके बाद चल में ओ जुड़ा तो चलो, चल में ए जुड़ा चले। इसी प्रकार चल में ही कुछ जुड़ के जो बना है वही क्या कहलाएगा? क्रिया कहलाएगा। तो चला, चली, चलना, चले, चलो, चले, चलूंगा, चलेगी, चलेंगे इत्यादि, ये सब क्या होंगे?
ये सब क्रिया कहलाएंगे। तो इसका जो मूल रूप क्या हो जाएगा? चल। तो चल क्या कहलाएगा? धातु। इसी में कुछ जुड़ेगा वो क्या कहलाएगा? क्रिया कहलाएगा। ठीक है, जैसे देख है तो देख क्या है? धातु है। इस देख में क्या जुड़ा? आ जुड़ा तो देखा, ई जुड़ा तो देखी, देखेंगे, देख, देखता, देखते, देखती, तो ये सब क्या कहलाएंगे? क्रिया कहलाएंगे। लेकिन यह इसमें जो देख है वो क्या कहलाएगा? धातु कहलाएगा। इसी धातु में कुछ जुड़ा है, क्या किया है? कुछ जुड़ा है, बाद में जुड़ा है, मतलब क्या जुड़ा है? प्रत्यय, मतलब बाद में कुछ जुड़ा है तो उसको क्या कहा जाता है? प्रत्यय। बाद में जुड़ने वाले को प्रत्यय बोला जाता है। तो प्रत्यय जुड़ा है ना, तो वो क्या बन गया? क्रिया बन गया। तो किसी धातु में कुछ जुड़ता है तो क्या बनता है? वो क्रिया बनता है। देखिए धातु के कितने भेद होते हैं? दो भेद होते हैं। एक क्या है? मूल धातु, दूसरा क्या है? यौगिक धातु। अब देखते हैं कि मूल धातु किसे कहते हैं या यौगिक धातु किसे कहते हैं। मूल धातु यह स्वतंत्र होती है तथा किसी अन्य शब्द पर यह निर्भर नहीं होता। ये स्वतंत्र हो, जैसे खा, जा, खा, पी, रह, गा, रो, लिख, ये सब क्या स्वतंत्र धातु, किसी जुड़ जुड़ के बना है नहीं बना है। खा है ना, पी, जा, रह, गा, ये सब स्वतंत्र धातु, ये सब क्या स्वतंत्र धातु, तो इसको क्या कहा जाता है? मूल धातु। हाँ, इसमें कुछ जुड़ के एक नया धातु बनता है ना, उसको योग धातु, यौगिक धातु कहते हैं। यौगिक धातु किसे कहते हैं? यौगिक धातु किसे कहते हैं, है ना? यौगिक धातु को प्रत्यय जोड़कर बनाया जाता है, मतलब कि एक धातु में, एक धातु में कुछ जोड़ के बाद में, मतलब प्रत्यय जोड़ के जो कुछ बनता है उसको यौगिक धातु कहते हैं। जैसे कि उठ क्या एक धातु है, उठ एक धातु जैसे बता चुके हैं, दे, खा, पी, है ना। उसी प्रकार उठ क्या एक धातु, इस धातु में क्या जुड़ा? आना जुड़ा। क्या जुड़ा? आना। तो क्या बन गया? उठाना। तो उठाना क्या कहलाएगा? यौगिक कहलाएगा, है ना। इस उठ क्या एक धातु है, जस्ट बता, बता चुके ऊपर में खेल कूद बोल पढ़ लिख, ये सब क्या धातु है। उसी तरह उठ क्या है? एक धातु है। इसी उठ में क्या जुड़ गया? वाना जुड़ गया। क्या जुड़ गया? वाना जुड़ गया। तो ये क्या बन गया? उठ वाना बन गया। क्या बन गया? उठवाना। तो ये उठवाना, उठाना, कराना, करवाना, ये सब क्या कहलाएंगे? यौगिक धातु कहलाएंगे। मतलब एक धातु में कुछ जुड़ के जब नया धातु बनता है उसको यौगिक धातु बोला जाता है। यौगिक धातु को प्रत्यय जोड़कर बनाया जाता है, मतलब एक धातु में कुछ जोड़ के वो प्रत्यय धातु बन जाता है। जैसे कि चलना फिरना, रोना धोना, उठ, उठ जाना, है ना, चिकना, है ना, उस चिकनाना, उसके बाद बतियाना, खिलाना, दिखाना, ये सब क्या हो जाएंगे? यौगिक धातु हो जाएंगे। यौगिक धातु के भी कितने प्रकार होते हैं? तीन प्रकार होते हैं। कितने प्रकार होते हैं? तीन प्रकार होते हैं। पहला क्या हो गया? प्रेरणार्थक क्रिया। क्या हो गया? प्रेरणार्थक क्रिया। प्रेरणार्थक क्रिया अकर्मक एवं सकर्मक दोनों क्रियाओं से बनती है। सकर्मक क्रिया या अकर्मक क्रिया, ये क्या होता है?
आगे हम लोग देखते हैं, लेकिन सिंपल सा समझ लीजिए, सकर्मक कोई भी क्रिया हो, सिंपल समझ लीजिए, कोई भी क्रिया हो, उसमें हम वाना, आना, लाना जोड़ते हैं। क्या करते हैं? जोड़ते हैं। उसके बाद जो शब्द आता है उस शब्द को प्रेरणार्थक क्रिया बोला जाता है। और ये प्रेरणार्थक क्रिया क्या होता है हम लोग थोड़ी देर में देखेंगे, पर सिंपल सा समझ लीजिए कि प्रेरणार्थक क्रिया बनता कैसे है, है ना। तो अकर्मक का क्रिया और सकर्मक का क्रिया में वाना आना, मतलब कोई भी क्रिया में वाना आना लाना जोड़ते हैं, उसके बाद जो शब्द बनता है उसको प्रेरणार्थक क्रिया बोला जाता है। जैसे कि उठना, तो उठना में क्या हो गया? उठाना, उठवाना। उड़, उड़ना, तो उड़ना कोई क्रिया, उसमें क्या जोड़, उड़ाना, उड़वाना। चलना, चलाना, चलवाना, है ना। देना तो दिलाना, दिलवाना, है ना। लिखना क्या है, या फिर यहाँ पे क्या है? लिखना, तो लिखना से क्या बन गया? लिखाना और लिखवाना। तो ये जो सब, ये दो, ये दो, ये सब जो हो गया, ये सब क्या हो गया? प्रेरणार्थक क्रिया हो गया। क्या हो गया? प्रेरणार्थक क्रिया। और ये जो रेड वाला है ये सब सकर्मक होगा और क्या होगा? अकर्मक क्रिया होगा। पर ये सब जो सकर्मक क्रिया में कुछ जोड़ के हम वाना, आना, लाना, ये कुछ जोड़ कर हम बनाए हैं ना, इस शब्द को क्या कहेंगे हम? प्रेरणार्थक क्रिया बोलेंगे। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं, पीछे पहले हम लोग देखे थे कि यौगिक जो धातु हैं उसके कितने प्रकार होते हैं? तीन प्रकार होते हैं। यौगिक धातु तीन प्रकार की होती है। पहला क्या होता है? प्रेरणार्थक क्रिया, जो हम लोग देख लिए कि जो अकर्मक जो भी क्रिया हो, कोई भी क्रिया हो, उस क्रिया में हम लोग क्या करते हैं? वाना, आना, लाना जोड़ के जो जो शब्द बनता है उस शब्द को क्या बोलते हैं? प्रेरणार्थक क्रिया बोलते हैं। प्रेरणार्थक क्रिया क्या होता है हम लोग थोड़ी देर बाद देखेंगे। प्रेरणार्थक क्रिया हम लोग देख ली। अब देखेंगे यौगिक क्रिया। ये यौगिक धातु था, है ना, लेकिन अब हम लोग क्या करेंगे? यौगिक क्रिया देखेंगे, फिर उसके बाद उसके बाद नाम धातु क्रिया देखेंगे कि यौगिक क्रिया क्या होता है और फिर नाम धातु क्रिया क्या होता है देखेंगे। तो अभी हम लोग देख लेते हैं यौगिक क्रिया क्या होता है। यौगिक क्रिया दो या दो से अधिक धातुओं के संयोग से यौगिक क्रिया बनती है। मतलब जो दो या दो से अधिक धातु के मेल से जो बनता है उसको यौगिक क्रिया बोला जाता है। जैसे कि रोना धोना, तो दो, रोना और धोना दोनों क्या कहलाएगा? एक दोनों एक एक हो गया, एक क्रिया हो गया, तो इस क्रिया को बोलेंगे हम यौगिक क्रिया। चलना फिरना यौगिक क्रिया, उठना बैठना यौगिक क्रिया, खेलना कूदना यौगिक क्रिया कहलाएगा। अब हम लोग देख लेते हैं नाम धातु क्रिया किसे कहते हैं। संज्ञा या सर्वनाम से बनने वाली धातु को नाम धातु क्रिया कहते हैं। जैसे गाली, गाली से क्या बन गया? गरियाना, तो ये क्या कहलाएगा? नाम धातु क्रिया। लात, लात क्या है? नाउन है, तो उस नाउन, नाउन से मतलब लात से क्या बन गया? लतियाना। तो इस लतियाना को क्या बोलेंगे? नाम धातु क्रिया बोलेंगे। जैसे कि चिकना, चिकना मतलब क्या? कोई सामान चिकना है मतलब विशेषता बता रहे, जैसे कि यह कॉपी चिकनी है तो चिकनी है या चिकना है तो ये क्या हो जाएगा? विशेषण बता रहे हैं, तो इस विशेषण से क्या बन गया? चिकनाना। तो ये चिकनाना क्या कहलाएगा? नाम धातु क्रिया कहलाएगा। ठंड, ठंड क्या है? विशेषण है, तो इस विशेषण मतलब ठंड से क्या बन गया? ठंडाना। तो ये ठंडाना क्या कहलाएगा? नाम धातु क्रिया कहलाएगा। गर्म, गर्म क्या है? विशेषण। जैसे कि ए, कोई सामान गर्म है तो गर्म क्या है? कोई सामान की विशेषता बता रहा है तो ये गर्म क्या कहलाएगा? विशेषण कहलाएगा। इस विशेषण से क्या बन गया? गर्माना। तो ये गर्माना क्या कहलाएगा? नाम धातु क्रिया कहलाएगा। अब हम लोग देख लेते हैं कि क्रिया के भेद कितने होते हैं। मूल रूप से क्रिया के कितने भेद होते हैं, क्रिया के कितने भेद भेद होते हैं? तो मूल रूप से क्रिया के दो भेद होते हैं। कितने भेद होते हैं? दो भेद होते हैं। मूल रूप से क्रिया के कितने भेद होते हैं? तो दो भेद होते हैं। सकर्मक क्रिया किसे कहते हैं? सकर्मक क्रिया किसे कहते हैं? जिस क्रिया, जिस क्रिया का फल या असर कर्म पर पड़े उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। जिस क्रिया का, जिस क्रिया का फल या असर कर्म पर पड़े उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। मतलब कोई भी क्रिया हो, मतलब कोई भी काम हो, उस काम का असर कर्म पर पड़े, किस पे पड़े? कर्म पर पड़े, उसको क्या बोला जाता है? सकर्मक क्रिया बोला जाता है। जिस क्रिया का फल या असर कर्म, कर्म मतलब ऑब्जेक्ट, ये क्या होता है? ऑब्जेक्ट। जिस क्रिया का फल या असर ऑब्जेक्ट मतलब कर्म पर पड़े उसको सकर्मक क्रिया बोला जाता है। जैसे हरी आम खाता है, हरी आम खाता है, एग्जाम्पल बता रहे हैं, हरी आम खाता है, हरी आम खाता है। तो यहाँ पर जो आम है ना ये कर्म है, यहाँ पे जो ये आम क्या है? कर्म है। यहाँ पे आम क्या है? कर्म है। ये क्या है? इस सेंटेंस में, इस सेंटेंस में क्या करें कि हम सवाल करें कि हरी क्या खाता है, हरी क्या खाता है, तो हमको जवाब क्या मिला? आम खाता है। तो अगर कोई सेंटेंस में अगर हम क्या से सवाल करते हैं, अगर उसका जवाब मिलेगा, तो जो जवाब मिलेगा ना वो क्या कहलाता है? वो कर्म कहलाता है। क्या कहलाता है? कर्म। क्या कहलाता है वो? कर्म कहलाता है। तो हरी क्या खाता है? आम खाता है। क्या खाता है? आम। इस क्या खाता है? आम। जैसे कि मान लेते हैं कि हरी आम खाएगा तो, तो आम खत्म हो जाएगा ना, मतलब असर किस पे पड़ रहा है? आम पे पड़ रहा है ना, आम ही ना खत्म होगा। एक हिसाब से सोचा जाए तो आम ही खत्म होगा ना। हरी आम खाता है तो फल या असर तो खत्म क्या होगा? आम होगा। मतलब एक हिसाब से सोचा जाए तो आम पे असर पड़ रहा है, फल पड़ रहा है ना, तो यहाँ तो ये खाना क्या कहलाएगा? ये खाता या खाना ये क्या कहलाएगा?
ये सकर्मक क्रिया कहलाएगा। क्या कहलाएगा? सकर्मक क्रिया कहलाएगा। हरी आम खाता है, इस सेंटेंस में हम सवाल करेंगे कि हरी क्या खाता है, तो आम खाता है। इसका मतलब इस सेंटेंस में एक ऑब्जेक्ट मतलब कर्म है। इसका मतलब ये खाना क्या कहलाएगा, ये खाता क्या कहलाएगा? सकर्मक क्रिया कहलाएगा। यहाँ आम कर्म है, क्रिया खाता है। क्रिया क्या है? मतलब खाना, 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 हंसना, मारना, पीना, रोना क्या होता है? क्रिया होता है। तो क्रिया क्या हो गया? खाता है। खा है भी क्रिया होता है, खाता है क्या हो गया? क्रिया हो गया। का फल मतलब क्रिया का फल कर्म मतलब आम पर पड़ रहा है। प्रश्न करने पर कि हरी क्या खाता है, उत्तर मिलेगा कि वह आम, वह आम खाता है। क्या खाता है? आम खाता है। अतः खाना क्या हो जाएगा? सकर्मक क्रिया हो जाएगा। इसका मतलब यह हुआ कि किसी सेंटेंस से अगर हम सवाल करते हैं कि वो क्या खाता है, है ना, क्या करता है, तो वो काम करता है। इसका मतलब उस, उस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट है, तो ऑब्जेक्ट होगा मतलब कर्म होगा, तो उसको सीधा क्या बोल देंगे, उसमें जो वर्ब होगा उस वर्ब को बोल देंगे हम सकर्मक क्रिया बोल देंगे। जैसे मैं पत्र लिखता हूँ, क्या लिखता हूँ? पत्र। जवाब मिला ना कि पत्र लिखता हूँ।
हम्म।
मैं पत्र लिखता हूँ, क्या लिखता हूँ? पत्र। जवाब तो मिला ना, जवाब मिला, इसका मतलब जो ये लिखना हो गया वो क्या कहलाएगा? सकर्मक क्रिया कहलाएगा। सुरेश मिठाई खाता है, क्या खाता है? मिठाई खाता है। इसका मतलब इसमें एक कर्म है ना, कर्म। सुरेश क्या खाता है? मिठाई खाता है। तो मिठाई खाएगा तो मिठाई खत्म होगा ना, इसका मतलब कि मिठाई पर असर पड़ रहा है, इस पे असर पड़ रहा है, इस पे असर पड़ रहा है। इसका मतलब जो ये खाना हो जाएगा ना, मतलब ये जो वर्ब है ना, ये खाना खाता ये वर्ब है ना, वो वर्ब क्या कहलाएगा? सकर्मक क्रिया कहलाएगा। मैं स्कूल जाता हूँ, क्या जाता हूँ? स्कूल जाता हूँ। नहीं, इसका जवाब तो नहीं ना। मैं कहाँ जाता हूँ तब होना चाहिए कि स्कूल जाता हूँ, लेकिन इस सेंटेंस में हम सवाल कर रहे हैं कि मैं क्या जाता हूँ, स्कूल जाता हूँ। ये तो सब, ये तो सवाल करना ही गलती हो गया कि आप कहाँ जाते हैं, सवाल होना चाहिए कि आप क्या जाते हैं, कहाँ जाते हैं सवाल होना चाहिए ना। तो इस सेंटेंस में हम क्या से सवाल नहीं कर सकते। इसका मतलब इस सेंटेंस में क्या है? कर्म नहीं है, ऑब्जेक्ट है नहीं, कर्म नहीं है। कर्म रहता तो क्या का जवाब करते तो फटाक से हमको आंसर मिल जाता। जैसे ऊपर में मिल गया, सुरेश मिठाई खाता है, क्या खाता है? मिठाई। जवाब मिला ना, जवाब में मिला, इसका मतलब ये, ये क्या है? ये कर्म है। कर्म जब है तो ये खाता क्या कहलाएगा? सकर्मक क्रिया कहलाएगा। लेकिन इस सेंटेंस में कि मैं स्कूल जाता हूँ, इस सेंटेंस से हम सवाल कर रहे हैं कि मैं क्या जाता हूँ, इससे वर्ब से सवाल करेंगे कि मैं क्या जाता हूँ, जवाब मिला नहीं ना मिला। हाँ, अगर ये सवाल करती कि मैं कहाँ जाता हूँ तब जवाब मिलता मैं स्कूल जाता हूँ। लेकिन हमको एक शर्त है ना कि कर्म को पता करने के लिए हमको सेंटेंस में क्या से ही सवाल कर सकते हैं। तो मैं क्या जाता हूँ, जवाब नहीं मिला, इसका मतलब इस सेंटेंस में कर्म नहीं है। जब कर्म नहीं है इसका मतलब ये जो जाता हो जाएगा ना वो अकर्मक क्रिया हो जाएगा। क्या हो जाएगा वो? अकर्मक क्रिया कहलाएगा। क्या कहलाएगा? अकर्मक क्रिया। ठीक है, मैं बस से स्कूल जाता हूँ, मैं बस से स्कूल जाता हूँ। अब देखिए मैं क्या जाता हूँ, जवाब नहीं मिला, फिर यहाँ पे आ जाएगा मैं कहाँ जाता हूँ, कहाँ का जवाब दे रहा है ना। लेकिन यहाँ पे करेंगे मैं किससे जाता हूँ, तो बस से। इसका मतलब इस सेंटेंस में क्या या किससे, अगर इस दोनों से दोनों इससे या इससे किसी से भी, इस दोनों में से किसी से भी अगर कोई सेंटेंस में हम सवाल करते हैं, अगर सवाल करने के बाद जवाब मिलता है, इसका मतलब उस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट मतलब कर्म है। ऑब्जेक्ट को ही हिंदी में बोला जाता है कर्म है, मतलब उस सेंटेंस में कर्म है। अगर किसी सेंटेंस में कर्म हो तो उस सेंटेंस का जो वर्ब होगा ना, उस सकर्मक वर्ब या सकर्मक क्रिया कहलाएगा। तो इस सेंटेंस में हम सवाल करते हैं कि मैं बस से स्कूल जाता हूँ, सबसे पहले हम सवाल करते हैं क्या, मैं क्या जाता हूँ, जवाब नहीं मिला। मैं किससे जाता हूँ, बस से, जवाब मिल गया ना, किससे या क्या से, दोनों में से किसी ना किसी का जवाब मिल गया ना। इसका मतलब कि ये जाना क्या जाता अब क्या कहलाएगा, सकर्मक क्रिया कहलाएगा। क्या कहलाएगा, सकर्मक क्रिया कहलाएगा। अब देखिए ऊपर में भी जाता है, नीचे में भी जाता है। ऊपर में क्या कहला गया, अकर्मक, नीचे में क्या क्या कहला गया, सकर्मक, है ना। तो इस सेंटेंस से डिपेंड कर, करता है कि कौन सकर्मक है या कौन अकर्मक है। इस सेंटेंस में कोई ऑब्जेक्ट नहीं था, कोई ऑब्जेक्ट मतलब कोई कर्म था नहीं था, तो कोई कर्म नहीं था, इसका मतलब अकर्मक क्रिया। और इस सेंटेंस में कर्म है, एक बस क्या है, ये कर्म है, इसका मतलब ये क्या हो गया, सकर्मक क्रिया हो गया। मैं बस से, किससे, बस से स्कूल जाता हूँ, जवाब मिला ना, बस से जवाब मिला ना, जवाब मिला, इसका मतलब कर्म है, कर्म है तो ये जाता क्या कहलाएगा, सकर्मक क्रिया कहलाएगा। तो सकर्मक क्रिया किसे कहते हैं, जिस क्रिया का फल या असर कर्म पर पड़े उसे सकर्मक क्रिया कहा जाता है। ठीक है, है ना। जैसे कि, जैसे कि यहाँ पे था सुरेश मिठाई खाता है, क्या खाता है, मिठाई खाता है, जवाब मिला, इसका मतलब यहाँ पे खाता क्या कहलाएगा, सकर्मक क्रिया कहलाएगा। मेरी माँ मुझसे प्यार करती है, क्या करती है, प्यार करती है, किससे, मुझसे, दोनों का जवाब मिला। अब जिसमें दो ऑब्जेक्ट हो गया तो दो ऑब्जेक्ट हो एक ऑब्जेक्ट हो, मतलब एक कर्म हो या दो कर्म, फिर भी तो वो क्या कहलाएगा, सकर्मक क्रिया ही कहलाएगा। तो एक सेंटेंस में कितना भी ऑब्जेक्ट हो सकता है, कितना भी एक सेंटेंस में ऑब्जेक्ट हो सकता है, सारा क्या कहलाएगा, सकर्मक क्रिया ही वो कहलाएगा। अब हम लोग देख लेते हैं कि अकर्मक क्रिया क्या होता है, अकर्मक क्रिया किसे कहते हैं। ठीक है, देखिए अकर्मक क्रिया, जिस क्रिया का फल कर्ता पर पड़े, कर्ता मतलब सब्जेक्ट, कर्ता मतलब सब्जेक्ट पर पड़े, उसे अकर्मक क्रिया कहा जाता है। जैसे कि बालक रोता है, बच्चा रोता है, बालक सोता है, बच्चा रोता है। तो यहाँ पे सो, सोने का काम कौन कर रहा है? बालक कर रहा है ना। सोने कौन काम कर रहा है? बालक। तो इसी बालक पे असर पड़ रहा है ना कि कौन सो रहा है? बालक सो रहा है। कौन सो रहा है? बालक सो रहा है। कौन रो रहा है? बच्चा रो रहा है। तो इसी पे असर पड़ रहा है, बच्चा पे असर पड़ रहा है, इसलिए सोता, ये रोता, ये क्या कहलाएगा? अकर्मक क्रिया कहलाएगा। इसका मतलब सिंपल सा कह सकते हैं कि इस जिस सेंटेंस में, मतलब जिस वाक्य में अगर कर्म है तो वो सकर्मक क्रिया कहलाएगा, और जिस वाक्य में कर्म नहीं है उसका मतलब वो अकर्मक क्रिया कहलाएगा। इस वाक्य में कर्म है नहीं है, बच्चा रोता है, क्या रोता है? जवाब नहीं मिला। किससे रोता है? जवाब नहीं मिला। कौन रोता है? उस जवाब मिला कि बालक रोता है या बालक सोता है। कौन रोता है? बच्चा रोता है। तो जो कौन का जवाब देता है ना किसी सेंटेंस में, किसी सेंटेंस में अगर हम कौन से सवाल करते हैं, किससे, कौन से सवाल करते हैं, अगर जवाब मिलता है तो वो उस सेंटेंस का क्या होता है? सब्जेक्ट होता है। क्या होता है? सब्जेक्ट का मतलब कर्ता। क्या होता है? कर्ता। तो कर्ता को हम लोग कैसे पता करते हैं? तो उस सेंटेंस में हम लोग कौन से सवाल करते हैं। कौन रोता है? बालक रोता है। क्या रोता है? जवाब मिला नहीं। किससे रोता है? जवाब मिला नहीं। इसका मतलब इस सेंटेंस में, इस सेंटेंस में कर्म नहीं है, मतलब कर्म नहीं है, इसी बालक पे असर पड़ रहा है। कौन सोता है? बालक सोता है, इसी पे असर पड़ रहा है ना। तो ये क्या कहलाएगा? अकर्मक क्रिया कहलाएगा। इन वाक्यों में क्रिया करने वाला, क्रिया करने वाला मतलब काम करने वाला बालक है और बच्चा है, है ना, जो क्या करता है, काम करने वाला को इन्हें कर्ता बोलते हैं। तो ये क्या है? ये करता है, है ना। यहाँ इन्हीं पर क्रिया का सारा फल पड़ रहा है। हाँ, क्रिया का काम कर रहा है, कौन काम कर रहा है? बालक ही ना, है ना। सारा फल इसी पे पड़ रहा है, बालक पे और बच्चा पे पड़ रहा है। अतः सोना और रोना, सोना और रोना, ये सब जो क्रिया है वो क्या कहलाएंगे? अकर्मक क्रिया कहलाएंगे। जैसे कि राकेश हंसता है, क्या हंसता है, किससे हंसता है? जवाब तो नहीं मिल रहा है, मतलब इसमें कर्म नहीं है। राकेश हंसता है, कौन हंसता है? राकेश ही ना हंसता है, इस सारा फल इसी पे पड़ रहा है ना। इसका मतलब ये जो हंसता हो जाएगा वो अकर्मक क्रिया कहलाएगा। कौन क्रिया कहलाएगा? अकर्मक। राम डरता है, कौन डरता है? राम डरता है ना, तो ये कौन क्रिया कहलाएगा? अकर्मक क्रिया कहलाएगा। राम का भाई मर गया, किसका भाई मर गया? राम का भाई मर गया। किसका भाई मर गया? तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? राम का भाई मर गया, ये क्या कहलाएगा? अकर्मक क्रिया कहलाएगा।
देखिए अब हम लोग आगे देख लेते हैं। हम लोग पिछली थोड़ी देर पहले बताए थे कि प्रेरणार्थक क्रिया क्या होता है। अब हम लोग जान लेते हैं कि प्रेरणार्थक क्रिया क्या होता है। जिन क्रियाओं से इस बात का बोध हो कि कर्ता स्वयं कार्य न कर, कर्ता मतलब काम करने वाला, वो स्वयं काम न कर किसी दूसरे से करने के लिए प्रेरित करे ना, इसीलिए इसको प्रेरणार्थक क्रिया कह, कहे जाते हैं। जैसे कि करना, करना से क्या हो जाएगा? करना। वो काम करता है, कर रहा है, लेकिन वो काम करवाता है, खुद काम नहीं कर रहा है लेकिन करवा रहा है, किसी दूसरे से करवा रहा है, तो ये करना से क्या बन जाएगा? कराना, करवाना, कराना या करवाना, गिरना या गिरवाना, उठ, उठना या उठाना, उठाना या उठवाना। तो ये कराना, उठवाना, गिरना, गिराना, उठना, उठ, उठवाना, उठना, ये सब क्या कहलाएंगे? प्रेरणार्थक क्रिया कहलाएंगे। मतलब कि, कि, कि किसी सेंटेंस में जो कर्ता होता है ना, वो खुद करता है काम, लेकिन ये खुद काम न करके किसी दूसरे से काम करवाता है ना। जैसे कि, जैसे कि वह किसी दूसरे से काम करवाया, वह राम से काम करवाया, तो वह यहाँ पे है खुद से काम नहीं किया, राम से करवाया, तो राम से करवाया, दूसरे से प्रेरित किया कि तुम करो, तो यहाँ पे करवाना, गिरवाना, उठाना, गिराना, ये सब क्या कहलाएगा? प्रेरणार्थक क्रिया कहलाएगा। प्रेरणार्थक क्रिया किसे कहते हैं? तो जिन क्रियाओं से इस बात का बोध हो कि कर्ता, क्या कर्ता स्वयं खुद, स्वयं मत खुद कार्य मतलब काम न कर किसी दूसरे से करने के लिए प्रेरित करे, इसलिए प्रेरणार्थक क्रिया कहलाता है, है ना।
उम्मीद है कि आप लोग को यह वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को लाइक्स और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ SUBSCRIBE कीजिए, इस चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा और bell आइकन को बजाना मत भूलिएगा।
And thank you so much for watching this video.